हेलो दोस्तों आज हम बात करेंगे फायर्स API के अंदर कैसे आपको पोजिशन एक्जिट करनी है यूजिली एड़ एंड अफ दे आपको कई बारी क्या होता है कि सारी ओपन पोजिशन ओपन करनी होती है या फिर एक एक करके वन बाई वन आपको क्लोज करना है पोजिशन तो उन दोनों के बारे में हम बात करेंगे हाँ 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 ही कैसे हम लोग ने देखा था कि कैसे हम लोग इन कर सकते हैं अगर आपको एक पोजीशन ओपन करना है तो आप इस तरह से पहले डेटा बारा होगे डेटा में आईडी में आप पास कर दोगे उस पोजीशन के डेटेल और अगर आपके पास पोजीशन और उसमें डेटा पास कर दोगे अगर आपके पास more than one पोजीशन क्लोज करना है तो आप इसको लिस्ट बना दोगे जैसे लिस्ट कैसे बनाओ गे यहां यह डाला और यह सेम इसको कॉपी कर लोगे यह प्रोगर्राम में आप डानेमिकली भी इसे पास पूजिशन सारी पोजीशन में अपना सिम्बल और बाकी की डिटेल्स, लाइक, सिम्बल उसके मार्जिन है, डिलीवरी है, मार्जिन है, इंटर डेय, मिस और जो नॉर्मल बोलते हैं जी रोदा में यहां पर मार्जिन और इंट्रा बोलते हैं लोग फायर्स वाले तो उसको अपेंड करते जाओ डेटा डेटा लिस्ट के अंदर सिमिलरली यहां पर लेट से आपके पास यह दोनों पी था तो पी भी डाल दोगे दोनों मार्जिन पोजिशन से मेरी और 42,900 का सी है और लेट से 41,300 का पी अगर यह दोनों पोजिशन बाई सैल कैसा भी होगा यह आपको एक्जिट कर देगा यह वैंतर ठीक है उसके बाद हमन इसके response को प्रिंट किया है यहां पर just to see कि क्या आया उसका इसके अंदर आप चेक कर सकते हो कोई error तो नहीं आया है error आया है तो आप simply आप कोई alert system ट्रिगर कर सकते हो अपने telegram पर या WhatsApp पर और जिससे आपको notice में आया है और आप manually चेक कर सको similarly अगर आप कुछ भी पास नहीं करोगे data यहां पर तो यह जितनी भी आपकी open positions है whether intraday derivative की है या फिर cash market की है वो सारी close कर देगा और यहां पर similarly हमने यहां पर print किया है मैंने run किया था तो उसको मैं देखा देता हूँ आपके लिए कि कैसा output आता है यह तो मेरे login का आ गया यह token हमने print किया था आप न यह मेरी open positions जितनी भी थी वो आ गई उस particular account में यह next मेरा error आ गये हैं दोनों calls में but आप call करोगे क्योंकि मैंने aftermarket call किया है आप अगर सही time पर सही ID के साथ call करोगे तो आपको error नहीं आएगा और यह execute हो जाएगा अच्छे से एक मेरे पास YouTube का query आई थी उसके लिए मैंने यह video बनाया है कि कैसे आपको सारी positions या एक एक करके positions exit कर सकते हो ओके तो दोस्तों कैसा आपको वीडियो लगा ऐसा कमेंट्स में डालना आपका response और like and share करना चैनल को thank you